Hello friends, मैं प्रमीला I N D chef में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं kakodakisabji की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत ही आसान, बहुत ही सरल तरीके से। खाने में बहुत ही ये टेस्टी है फ्रेंड्स। और ये जो ककोड़ा है, इसे बरसात के मौसम में ही ये मिलता है। और फ्रेंड्स, इसे हर जगह हर एक नाम से जाना जाता है। और ये हमने इसका ऊपर से छिलका हटा लिया है। अगर टाइट रहे तो इसका छिलका हटा के बनाना है, अगर नरम रहे तो इसका छिलका सुधा आप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, हमने इतना लिया है ककोड़ा, प्याज लिया है बारीक कट करके। इसकी बहुत ही मसालेदार चटपटा स्वादिष्ट सब्जी बनके तैयार हो गई फ्रेंड्स। गुणों का खजाना है ये। तो हमने इसे इतने बड़े साइज़ में कट कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स। इसी तरह से कट करना है। तो फ्रेंड, गैस को हमने जला लिया है। चूल्हे पर रखा कढ़ाई, तीन टेबल स्पून तेल डाला और तेल को अच्छा सा गरम करना है। देख पा रहे होंगे ये जो हमने ककोड़ा को काट के रखा हुआ है, इसे पहले हम फ्राई करेंगे। तो हमने ये डाल दिया है तेल के अंदर और इसे लगातार चलाते हुए और इसे हमें फ्राई कर लेना है। फ्रेंड, देख पा रहे होंगे हमने सारे ककोड़ा को डाल लिया है तेल के अंदर। देख पा रहे होंगे इसे चलाते हुए इसे हम फ्राई कर लेंगे। लगातार हमने तीन से चार मिनट तक इसे गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए फ्राई किया है। अब तेल निचोड़ते हुए इसे हमने निकाल लिया है। देख पा रहे होंगे इसी तरह से फ्राई करके निकालना है। इसी तेल में हम अब डालेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज डालने से बहुत अच्छी सब्जी बनती है। ये हम डालेंगे तड़का। ये हमने मिर्च काट के लिया है, कुछ लहसुन, कुछ जीरा। जीरा हमारा आधा टेबल स्पून है, दो हरी मिर्च है, पाँच कली लहसुन है, बारीक कट करके हमने ले लिया है। अब तड़के के अंदर डाल के इसे ब्राउन कर लेंगे, फिर कटी हुई प्याज डालेंगे। तो फ्रेंड, देख पा रहे होंगे तड़का हमारा भुन चुका है। अब इसके अंदर डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ और डाल के इसे अच्छे से भूनना है। ज़्यादा जलाना नहीं है, हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो देख पा रहे होंगे प्याज हमारी भुन चुकी है। हमने दो मिनट तक प्याज को लगातार चलाते हुए भुना है। अब इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ एक टमाटर। टमाटर भी डाल के अच्छे से भून लेना है। एक चम्मच डालेंगे नमक। नमक डालने से क्या है कि प्याज और हमारा टमाटर जल्दी से गल के तैयार हो जाएगा।
तो फ़्रेंड लगातार चलाते हुए हमने दो मिनट तक भून लिया है। नमक जो है प्याज को और टमाटर को अच्छे से गला दिया है। देख पा रहे होंगे गल के काफ़ी कम हो गया है ये। तो इसी तरह से भूनना है। अब इसके अंदर डालेंगे आधा टेबल स्पून से कम हल्दी। थोड़ा से डालेंगे पानी। पानी डाल के अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके अंदर डालेंगे गरम मसाला एक टेबल स्पून। इसे भी डाल मसाले को तब तक भूनना है जब तक कि हमारे मसाले अच्छे से तेल ना छोड़ने लगे। तब तक लगातार चलाते हुए हमें मसाले को भूनना है। देख पा रहे होंगे। लगातार हमने मसाले को तीन से चार मिनट तक भून लिया है। तेल अलग होने लगे हैं, मसाले अलग होने लगे हैं। अब इसके अंदर डालेंगे पानी। थोड़ा सा हमने मिक्स किया मसाले को और इसके अंदर डाला पानी। तो आप ग्रेवी अपने मनपसंद के अनुसार मोटा या पतला रख सकते हो। अभी ककोड़ा को हम डाल के अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो फ्रेंड, हमने नमक पहले डाल रखा था। अब इसे हम कवर करके दो मिनट तक पका लेंगे ताकि ककोड़े के अंदर हमारे मसाले जो है अच्छे से। तो फ्रेंड, हमने कवर कर लिया है सब्ज़ी को और दो मिनट हो चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे सब्ज़ी में अच्छे से बुलबुले उठने लगे हैं, यानी हमारा जो सब्ज़ी है पक के हो गया है तैयार। तो एक बार हमें इसे मिक्स करना है। ये हमारी सर्व करने के लिए सब्ज़ी तैयार है। इतने में पाँच से छः लोग बहुत आराम से खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे तरीके से एक बार kakodakisabji ज़रूर बनाना। अगर हमारे kakodakisabji की रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Bye bye.